इस वीडियो में बात करने वाले हैं statistics GK test series number 32 के बारे में, जो रुक्मिणी पब्लिकेशन की ओर से आने वाली स्टैटिक्स जीके बुक से है। इसमें बात करने वाले BSSC, SSC, railway, civil court और Bihar SI exam oriented question. तो अगर आप भी तैयारी करते हैं तो आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देख करके जाए, आप लोग देखते नहीं हो, सिर्फ कुछ ही देख करके चल जाते हो। यहाँ पे बात कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर एक की बात करें तो क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ था? पहला मुख्यालय की बात की जा रही है तो पहले कोलकाता से मुंबई स्थानांतरित हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में। अगर बात की जाए तो कोलकाता में इसका पहला मुख्यालय था, बाद में उन्नीस सौ सैंतीस में मुंबई में स्थापित किया गया था। आरबीआई को जो है बैंकों का बैंक कहा जाता है। पूर्ण रूप से भारतीय द्वारा प्रबंधित पहला बैंक जो है पंजाब नेशनल बैंक था, जिसका स्थापना अठारह सौ चौरानवे में किया गया था। Bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास तीनों को विलय करके इंपीरियल बैंक की स्थापना की गई थी और 1901 में इंपीरियल बैंक की स्थापना के बाद इंपीरियल बैंक के नाम बदलकर 1955 में इसका नाम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया गया, जो अभी बैंकों का बैंक कहलाती है आरबीआई। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहला जो है सो ऑप्शन क्वेश्चन के हिसाब से आपका ऑप्शन जो है सो सी आपका सही आंसर होगा। सी कोलकाता जो है आपका सही आंसर। अभी वर्तमान में बात की जाए तो मुंबई इसका जो है मुख्यालय है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, निम्न में से कौन सा एक कथन असत्य है? असत्य की बात की जा रही है तो यहाँ पे पाणिनि संस्कृत व्याकरण के जनक थे, जो बिल्कुल सही है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है जो संस्कृत व्याकरण के जो है जनक कौन थे, तो आप सीधे सीधे बता देंगे पाणिनि संस्कृत व्याकरण के जनक हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे बात करें तो बेडन पावेल ने स्काउटिंग की स्थापना की थी। जी बिल्कुल किया था उन्होंने। थर्ड नंबर ऑप्शन की बात की जाए तो स्पेन के अन्वेषणकर्ता वास्को नुनिज ने डी साओ साल्वो ने सर्वप्रथम प्रशांत महासागर की खोज की थी। ऑप्शन तीनों जो है आपका सही, उपरोक्त में से कोई ऑप्शन जो है गलत नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर दो का ऑप्शन जो है डी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, निम्न में से कौन सा कथन असत्य सिर्फ बताना है इसमें भी। तो यहाँ पे आप पढ़ेंगे क्वेश्चन फर्स्ट नंबर पढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना 1972 में मानव पर्यावरण स्टॉकहोम में आयोजित संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के उप परिणाम के रूप में हुई थी। ये ऑप्शन ए सही है।
इस संगठन का उद्देश्य मानव पर्यावरण के प्रभावित करने वाले सभी मामलों में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा तथा बढ़ाना तथा पर्यावरण संबंधी जानकारी का संग्रहण, मूल्यांकन एवं पारस्परिक आदान प्रदान करना। ऑप्शन बी भी सही। इसका मुख्यालय केन्या नैरोबी में स्थित है। ऑप्शन तीनों जो है आपका सही है, तो इसलिए इनमें से सत्य कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई जो है सो असत्य नहीं है, सभी का सभी सत्य। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन देख लेते हैं जूम करके एक बार। ये क्वेश्चन था और इसका ये ऑप्शन डी आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर की बात की जाए तो यहाँ पे आधुनिक गांधी किसे कहा जाता है? आधुनिक गांधी जो है बाबा आमटे को कहा जाता है। बाबा आमटे का जो है इनका पूरा नाम मुरलीधरन देवीदास आमटे था, आपको याद रखना। बाबा रामचंद्र जो है सो ये ग्वालियर, ग्वालियर से संबंध, मध्य प्रदेश से संबंधित भी किसान नेता और स्वतंत्रता सेनानी बाबा रामचंद्र थे, आप सभी को याद रखना है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बात की जाए तो ये जो है भारत के प्रथम राष्ट्रपति हुए थे। जमनालाल बजाज महात्मा गांधी के अनुयायी जो है जमनालाल बजाज थे, आपको ये भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की बात की जाए तो शहीद दिवस कब मनाया जाता है, आपको बताना है। शहीद दिवस जो है सो तीस जनवरी को मनाया जाता है। तीस जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे ने महात्मा गांधी की हत्या की थी, इसी के उपलक्ष्य में जो है सो शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगर बात करें महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। 2 अक्टूबर को अहिंसा दिवस के रूप में गांधी जी की जयंती को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। 4 जनवरी को महात्मा गांधी 1915 में अफ्रीका से वापस भारत आए थे, इसी प्रवासी दिवस के रूप में 9 जनवरी को मनाया जाता है, इतना ही याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात की जाए, देवप्रिय किनका उपनाम है? तो यतीन्द्र मोहन सेन गुप्ता को देशप्रिय के नाम से लोग जानते हैं। चितरंजन दास की बात की जाए तो देशबंधु के नाम से चितरंजन दास को जानते हैं, जबकि एक दीनबंधु के नाम से सी एफ एंड्रयूज को जाना जाता है, आप सभी को याद रखना है। नेपोलियन को जो है सो इटली के एकता का जन्मदाता जो है नेपोलियन बोनापार्ट को कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। Next question seven number question पे बात करें, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है वो बताना है। ए में दिया गया है शुभारंभ एक अप्रैल 1999 को किया गया था, जो सही है। इस योजना के अंतर्गत केंद्र राज्य का राशि अनुपात पचहत्तर अनुपात पच्चीस में रखा गया है। ऑप्शन बी भी आपका सही है। समूह रीति, समूह रीति अपनाने पर बल देती है। ऑप्शन सी भी सही। उपरोक्त में से सभी जो कथन है ये सत्य है।
और इसका उद्देश्य की बात की जाए तो योजना में ग्रामीण क्षेत्रों के गरीब परिवारों की सहायता करना इसका मुख्य उद्देश्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए एट नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा सुमेलित है? सुमेलित की बात की जाए विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा यहाँ पे दिया गया है, जो तिरुवनंतपुरम केरल में स्थित है, यहाँ पे ये गलत है। I S R O उपग्रह केंद्र जो है ISRO, I S R O ISRO का मुख्यालय जो है सो बेंगलुरु में स्थित है, यहाँ पे थुम्बा दिया गया है, ये भी गलत है। S H A R, S H A R जो है इसका जो है श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है, बेंगलुरु दिया गया है, ये भी गलत है। स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे थुम्बा जो है, थुम्बा ये रॉकेट प्रक्षेपण स्टेशन थुम्बा तिरुवनंतपुरम में ही स्थित है, आपको ये बात याद रखना। क्वेश्चन के हिसाब से आपका ऑप्शन डी जो है आपका सही आंसर है, बाकी बात ये तीनों ऑप्शन जो है आपका गलत है। नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन, सुमेलित कीजिए। सुमेलित करना है फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस जो है कहाँ की जो है सुरक्षा एजेंसी है, आपको बताना है। सुमेलित कीजिए। आइए नेक्स्ट बात, फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस जो है सो रूस की जो है सो एजेंसी है, जबकि इजराइल की एजेंसी की बात की जाए, यहाँ पे इजराइल की एजेंसी की बात की जाए तो the Mossad जो है इजराइल की खुफिया एजेंसी है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें option B ministry of state security जो है सो ये चीन की जो है सो खुफिया एजेंसी है। सीक्रेट इंटेलिजेंस सर्विस जो है ये ब्रिटेन की एजेंसी है, जबकि the Mossad जो है सो इजराइल की एजेंसी है। और रूस की एजेंसी की बात की जाए फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस जो है रूस की एजेंसी है, तो आपको इतना याद रखना है। The Mossad option जो है ए का डी, तो ऑप्शन बी का जो है बी का तीन, बी का तीन, बी का दो और सी का जो है सी का दो, सी का दो, ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। Next question ten number question, good earth नामक पुस्तक किसकी रचना है? गुड अर्थ नामक पुस्तक की की बात की जाए तो पर्ल, पर्ल ए एस बक की रचना है, आपको याद रखना। Pearl S A, Pearl S Buck America नागरिक थी, आप सभी को याद रखना है। ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। पर्ल एस बक की रचना है east wind west wind sons इत्यादि इसकी प्रमुख कृतियाँ हैं पर्ल एंड पर्ल एस बक की।
इलेवन नंबर क्वेश्चन की बात, भारतीय रेयर अर्थ लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय की बात की जाए तो मुंबई महाराष्ट्र में, ऑप्शन डी आपका सही है। इसका स्थापना की बात की जाए तो इसे सार्वजनिक रूप से लिमिटेड कंपनी के रूप में 1950 में एक स्थापित किया गया था। इसका मुख्यालय मुख्य कार्य जो है खुदाई करना है। यह खुदाई द्वारा ही थोरियम, सिलेमेनाइट, इलेमेनाइट इत्यादि का उत, का उत्पादन किया जाता है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है, आप सभी को याद रखना है। कृषि अनुसंधान संस्था दिल्ली में स्थित है, जबकि बात करें हैदराबाद में जो है, हैदराबाद जो है सो अभी आंध्र प्रदेश की वर्तमान राजधानी है। नेक्स्ट बात करें जनगणना जनगणना संगठन किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो ये जो है जनगणना संगठन गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। पहली नियमित जनगणना उन्नीस सौ अठारह सौ इक्यासी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में आरंभ हुई थी। जनगणना गृह मंत्रालय द्वारा महारजिस्टर एवं जनगणना आयुक्त द्वारा कराई जाती है। 2011 की जनगणना जो थी पंद्रहवीं जनगणना देश की पंद्रहवीं जनगणना थी, आपको याद रखना है। जनगणना प्रत्येक दस वर्ष पर आयोजित किया जाता है। जनसंख्या का अध्ययन को डेमोग्राफी कहलाती है। 2011 जनगणना का थीम जो है हमारी जनगणना हमारा भविष्य था। पहली जातिगत जनगणना 1931 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पश्चिम घाटी को यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल कब घोषित किया गया था? पश्चिम घाटी को यूनेस्को विश्व विरासत स्थल जो है 2012 में घोषित किया गया था। पश्चिम घाटी जैव विविधता के लिए प्रमुख, जैव विविधता के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करें तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, वंशधारा नदी विवाद किन राज्यों में, किन राज्यों के मध्य है? वंशधारा नदी विवाद ओडिशा और आंध्र प्रदेश, ओडिशा और आंध्र प्रदेश के बीच जो है है। वंशधारा नदी ओडिशा के कालाहांडी जिले से निकलती है, आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्न युग में से कौन सा सुमेलित नहीं है? केंटुकी फ्राइड चिकन KFC का फुल फॉर्म है, रे आर आई एल का Reliance Reliance industry limited, D K N Y Donna Karan New York, ये इसका सही है। टी सी एस का टाटा यहाँ पे लास्ट बात करें तो टीसीएस का full form Tata communication service जो है, ये ऑप्शन जो है सो गलत है, कम्युनिकेशन नहीं कंसल्टेंसी, कंसल्टेंसी होगा। यहाँ पे टाटा कंसल्टेंसी सर्विस होगा, जो टाटा कम्युनिकेशन दिया गया है ये गलत है, सुमेलित नहीं, ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें, प्रसिद्ध पिंजौर गार्डन कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध पिंजौर गार्डन चंडीगढ़ हरियाणा के पंचकुला जिले में पिंजौर शहर में स्थित है, आपको याद रखना, चंडीगढ़ में स्थित है। रॉक गार्डन चंडीगढ़ में स्थित, इसका निर्माण नेकचंद्र के द्वारा ही करवाया था। चंडीगढ़ शहर के वास्तुकार ली कार्बूजियर थे। चंडीगढ़ भारत का एक नियोजित शहर है, आपको याद रखना है। ली कार्बूजियर की बात की जाए तो वह फ्रांस के रहने वाले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, निम्न में से कौन से आंध्र प्रदेश का राज्य के राज्य पशु है? राज्य पशु और कृष्ण मृग जो है सो आंध्र प्रदेश का राजकीय पशु काला हिरन जिसे बोला जाता है वही है। बिहार का राजकीय पशु बैल है, आप सभी को याद रखना है। हरियाणा और पंजाब का राजकीय पशु कृष्ण मृग ही, कृष्ण मृग जो है आंध्र प्रदेश का और पंजाब हरियाणा का ही भी कृष्ण मृग जो है सो वहाँ का राजकीय पशु है। एक सींग वाला गेंडा असम का राजकीय पशु है, आप सभी को याद रखना है। एक सींग वाला गेंडा जो है सो असम राज्य का राज्य पशु है। आंध्र प्रदेश राज्य का गठन एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ था। भाषाई आधार पर प्रथम गठन राज्य आंध्र प्रदेश ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन की बात की जाए तो महाभारत के उस, उस चरित्र का नाम क्या है जिसने यहाँ पे बात करें उस महाभारत के उस युद्ध को देखने के लिए दैवीय दृष्टि का आशीर्वाद प्राप्त था। वह दृश्य देखकर दृष्टिहीन राजा धृतराष्ट्र को युद्ध की घटना का क्रम वृत्तांत सुनाता था। यह संजय के द्वारा ऐसा किया जाता था, आपको याद रखना है। संजय महर्षि वेदव्यास के शिष्य थे। महाभारत का युद्ध कौरव और पांडवों के बीच हुआ था। अर्जुन बहुत बड़े धनुर्धर थे। अर्जुन के धनुष का नाम गांडीव था। रावण के तलवार का नाम चंद्रहास था, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन, प्रोफेसर अमर्त्य सेन किस क्षेत्र के प्रसिद्ध थे? यह एक अर्थशास्त्री थे, आप सभी को याद होगा। इस अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे में अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार मिला था। अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ निन्यानवे भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। भारत के चिकित्सक का नोबेल पुरस्कार हरगोविंद खुराना को उन्नीस सौ अड़सठ में प्रदान किया गया था चिकित्सा के क्षेत्र में, आपको बता दें। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट ट्वेंटी नंबर, निम्नलिखित में किसको आयरन चांसलर कहा जाता है? ऑक्टो वॉन बिस्मार्क को आयरन चांसलर, ऑक्टो वॉन बिस्मार्क को आयरन चांसलर के रूप में जाना जाता है। Otto von Bismarck real politics के लिए जाने जाते हैं। इन्होंने जर्मन जर्मनी भाषा भाषी राज्यों का एकीकरण करके जर्मन साम्राज्य स्थापित किया था। एडोल्फ हिटलर जर्मन के तानाशाह शासक था, आपको याद रखना है। हिटलर एक की प्रसिद्ध पुस्तक मेरा संघर्ष नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस की क्रांति से संबंधित है, आपको ये भी याद रखना है। चंगेज खान मंगोल शासक था, आप सभी को याद रखना। क्वेश्चन के ऑप्शन सी जो है ऑटो वॉन बिस्मार्क जो है, जिन्हें आयरन चांसलर के रूप में जाना जाता था। इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।